यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ वहीं गाजयाबाद से फर्जी कॉल सेंटर का मामला सामने आया है पूरा मामला गाजयाबाद के शाली मार गार्डन इलाकी का है जहां सरकारी बीमा कंपनी एलाइसी के नाम पर फर्जी कॉल सेंटर चला रही थी और काम के नाम पर लोगों से ठगी भी की जा रही थी साथी प्राइवेट बैंक में नौकरी लगवाने के नाम पर बेरोजगारों से डिजिटल माध्यम से पेमेंट लेकर ठगी को अंजाम दिया जा रहा था पुलिस ने गुपत सुचना के अधार पर छापे मारी की और मौके से इस मामले में साथ लोगों को गिरफतार किया फिलहाल बताया जा रहा है कि मुख्यारोपी अभी भी फरार है साथ ही कॉल सेंटर के तार दिल्ले से जुड़े होने के आशंकाएं भी जताई जा रही है साथ है